हाय फ्रेंड्स, बेस्ट बिजनेस nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस लॉकडाउन के समय फार्मर को किन दिक्कतों का सामना पड़ा, कैसी कैसी मुसीबतें उस पर आई, उसने उसके माल का क्या-क्या करना पड़ा, यह सभी बातें आपको हम इस वीडियो में बताएंगे। इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। और अगर कोई नए मित्र पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिया हुआ बेल आइकॉन भी दबा दे ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके पहले भी दोस्तों बहुत बार महामारी आ चुकी है और कोई भी महामारी आए उसका असर poultry बिजनेस पे होता ही है। लेकिन अभी फ़िलहाल ये जो कोरोना महामारी आई है दोस्तों पूरे दुनिया में, इस कारण दोस्तों इसमें जो अफवाह चली, इन अफवाहों के कारण poultry बिजनेस को बहुत लॉस में और बहुत पीछे डाल दिया दोस्तों। लॉकडाउन लगने के पहले जिनका पूरा माल सेल हो गया या फिर उनके पास बैचेस नहीं थी, ऐसे फार्मर इस महामारी से बच गए, लॉस होने से बच गए। लेकिन दोस्तों जिन फार्मर के पास 10 दिन का, 20 दिन का, 30 दिन का या बिक्री पे आया हुआ बर्ड था, वो सभी लोगों को दोस्तों बहुत परेशानी उठानी पड़ी। जी हाँ दोस्तों, आज मैं प्राइवेट फार्मिंग की भी बात करूंगा और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की भी बात करूंगा दोस्तों। प्राइवेट फार्मर तो ऐसे थे दोस्तों कि जिनके पास एक तो जिनके पास ऑलरेडी फीड पहले बुला लिया था, ऐसे लोगों का तो ठीक है, उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई, सिर्फ माल बेचने में ही दिक्कत हुआ। लेकिन दोस्तों उनका माल भी नहीं बिका। जी हाँ, उनको माल बेचने में दिक्कत हुई। और जो प्राइवेट फार्मर के पास फीड भी नहीं था दोस्तों, उनको फीड पूरी तरह से प्रोवाइड नहीं हुआ क्योंकि लॉकडाउन था, गाड़ी आना जाना पूरी तरह से बंद थी। इस कारण दोस्तों उनके चूज़े भी भूखे रहे। और जिन्होंने जैसे तैसे माल बना लिया दोस्तों, माल बिकने का चांस ही नहीं था क्योंकि कटर बनते। अफवाह के वजह से दोस्तों चिकन खाना लोग पसंद नहीं कर रहे थे, करके कटिंग वाले छुप के भी काटने रहते और उनकी ओपन शॉप तो बनी थी। अब कटर ही बंद है तो ट्रेडर कहाँ से माल लेने आएगा फॉर्म पे, कंपनियां माल किसको बेचेंगी। पूरी तरह से दोस्तों माल बिक नहीं रहा था। माल का रेट आ गया था 10 रुपये, 15 रुपये, 20 रुपये के जी पे। लेकिन सबसे बड़ा प्रॉब्लम था दोस्तों कि फीड न होने के कारण जो फार्मर को दिक्कत जा रही थी कि अब माल भी बेचना है, रख नहीं सकते, तो ऐसे समय में क्या करना। तो ऐसे समय में दोस्तों बहुत सारी दिक्कतों का सामना फार्मर ने किया। कुछ प्राइवेट फार्मर ने माल लोगों में फ्री में बांट दिया, कुछ फार्मर ने माल 100 रुपये में 4 मुर्गी, 100 रुपये में 5 मुर्गी, ऐसे भी दोस्तों बहुत फार्मर ने माल उनको देना पड़ा, मजबूरी उतनी थी। दूसरा एग्जाम्पल बताऊं मैं दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के दो एग्जाम्पल हमारे नज़दीक हो चुकी है। एक भाई के भाई साहब के पास 20 दिन का माल था। जी हाँ दोस्तों, लॉकडाउन जैसे स्टार्ट हुआ उनके पास 20 दिन का चूज़ा था। कंपनी की तरफ से लॉकडाउन के पहले ही दिन उनको 18 से 20 दिन का जो फीड होता है दोस्तों वो भी आ गया था। जी हाँ दोस्तों, ये कंपनी लॉकडाउन में भी सही तरह से प्रोवाइड कर रही थी। लेकिन दोस्तों बीस दिन के बाद कंपनी का फीड आना और बंद हो गया, यानी इन्होंने अड़तीस उनचालीस दिन तो उन्हें खिला दिया, बर्ड्स का भी वेट अच्छा बढ़ गया था। इन्होंने कंपनी की तरफ से फीड आना बंद हो गया। इन्होंने कैसे तैसे इधर उधर से जुगाड़ करके मक्का ये वो प्राइवेट कैसे फीड लाके चूज़ों को बड़ा रखने की कोशिश की। माल हो गया दोस्तों तीन के जी। सिचुएशन यही, माल बिक ही नहीं रहा करके कंपनी फ़ोन नहीं उठा रही, बोल रही भैया रुकना पड़ेगा, फीड भी है नहीं और कस्टमर भी है नहीं। अब बताओ फार्मर क्या करेगा। अब इनका जो बर्ड था वो था आठ हज़ार, आठ हज़ार बर्ड्स तीन के जी वेट का, उसमें से लगभग एक परसेंट सवा परसेंट डेली मोर्टेलिटी होता था अस्सी से सौ। जी हाँ दोस्तों, अस्सी सौ एक सौ बीस डेली चूज़े मर रहे थे, फीड के कमी के कारण एक दूसरे को मार रहे थे। अब बताओ ये फार्मर क्या करेगा। और ये जो समय था दोस्तों, ये लॉकडाउन लग के एक महीने बाद का समय था दोस्तों, जिस कारण कि थोड़ा सा अफवाह भी कम हो गई थी, थोड़ा छुप छुप के रिटेल दुकानें चल रही थी, कटिंग चालू थी। ऐसे समय ने ये भाई साहब ने बीस रुपये किलो से माल बेचा, सौ रुपये में ती, तीन तीन चार चार मुर्गी इन्होंने भी दी, लेकिन इनका आधे से ज़्यादा माल दोस्तों एक दूसरे को मारने में मर गया। इन्होंने सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े तीन से चार हज़ार बर्ड्स बेचे होंगे, ऐसा उनका कहना है। उनका ये भी कहना है कि मैंने कंपनी का फिट ख़त्म होने के बाद जो अपने पास का फिट खिलाया है उसका भी पैसा मेरा बीस रुपये के जी से वसूल नहीं हुआ। कंपनी की तो बात ही अलग है, उन्होंने तो हाथ ही खड़े कर दिए, तो उनको तो कोई हिसाब नहीं देना है। लेकिन मेरा ये जो बीस रुपये से पैसा आया उसमें मेरा फिट का भी पैसा नहीं निकला, मेरा जो मेहनत वगैरह हुआ वो तो गया लॉस में। मैं आपको एक और हकीकत हमारे बाजू की बताता हूँ दोस्तों। हमारे दस किलोमीटर में ही एक फार्म है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है दोस्तों। कंपनी का नाम मैं इसलिए नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं नहीं चाहता किसी कंपनी की बुराई मेरे से हो, लेकिन बुराई की बात ही नहीं दोस्तों। पूरे देश में जितनी भी कंपनियां उसमें की गिनी चुनी एक दो कंपनी छोड़ के सभी कंपनियों ने फार्मर के साथ धोखा किया है अभी लॉकडाउन में। जी हाँ दोस्तों, धोखा कहो, उनकी मजबूरी कहो, कुछ भी कहो, लेकिन दोस्तों इसमें लॉस हुआ है फार्मर का। ये फार्मर की बात आप सुन लीजिए। लॉकडाउन के तीन दिन पहले उनको Chiks आया था और कंपनी ने Chiks के साथ छः दिन का फीड भी भेजा था। जी हाँ दोस्तों, छः दिन का फीड और Chiks आया था। अब पाँच दिन हो चुके, लॉकडाउन लग के दो दिन हो चुके हैं। इन्होंने कंपनी को फ़ोन लगाया, भैया फीड और भेज दो और हो सके तो पूरा एक साथ भेज दो, गाड़ी आने में दिक्कत वगैरह, ऐसा जो भी बोला होगा। कंपनी ने सीधा सीधा इनको साफ साफ भाषा में जवाब दिया कि भैया फीड आएगा नहीं, और माल बड़ा करने का नहीं है, आप उसको जगह पे ठिकाने लगा दो। ठिकाने लगा दो का मतलब आप समझ गए होंगे, Chiks को मार डालो। अब आप ही बताओ, फार्मर इतने आसानी से Chiks को मारता है क्या? यही भाई साहब ने गलती किया है। जी हाँ दोस्तों, ये फार्मर ने यही गलती किया है। एक तो उन्होंने वो Chiks बांट देना था गरीबों में। जी हाँ दोस्तों, एक साथ इतने सारे Chiks को कोई नहीं पाल सकता। इनका जो बर्ड था दोस्तों, पाँच हज़ार बर्ड्स था। जी हाँ, पाँच हज़ार बर्ड्स को एक आदमी पाल नहीं सकता ऐसे समय में। लेकिन वो अगर पाँच पाँच दस दस चूज़े अगर जो पालने वाले लोग हैं उनको बांट देते थे तो अच्छी बात हो जाती थी। लेकिन दोस्तों इन्होंने क्या किया, कंपनी ने तो हाथ खड़े कर दिए, लेकिन इन्होंने घर में का चावल, बाज़ार से सस्ता मिला हुआ धान, कभी पालक, कभी कुछ, कभी उनको एक आध दिन बाहर छोड़ देते थे चार बजे शाम को अकाल अकाल के अंदर ले, ऐसा वैसा कुछ भी करके दोस्तों इन्होंने अभी तक आज के दिन तक उन्हें पाला है। अब आप बताओ, अभी उनका बर्ड जो है वो 45 दिन का है आज के दिन में। जी हाँ दोस्तों, 45 दिन का बर्ड्स इनके पास है। इन्होंने सिर्फ बर्ड्स को बड़ा नहीं किया, सिर्फ उसको जिंदा रखा। जी हाँ दोस्तों, मैं क्या बोल रहा हूँ, बर्ड्स को बड़ा नहीं किया, सिर्फ जिंदा रखा। वो 45 दिन के चूज़े का वजन है आज मात्र पौने छः सौ ग्राम, साढ़े पाँच सौ से छः सौ ग्राम के लगभग उसका बॉडी वेट है दोस्तों। उनकी कॉल मुझे ये आई थी कि नितिन भाई अब इन चूज़ों की ग्रोथ हो सकती है या नहीं। जी हाँ, अभी इनकी ग्रोथ हो सकती है। अब बताओ, ऐसा एक्सपीरियंस तो मेरे पास भी नहीं है कि 45 दिन में 600 ग्राम वेट है, अब उसकी वहाँ से ग्रोथ होंगी क्या अगर अब उसको सही तरह से फीड मिले। मैंने भी ये बात पे सभी लोगों से मशवरा किया तो सबका कहना यही आया कि अभी अगर उन्हें पूरी तरह से फुल प्रोटीन दिया जाए तो ग्रोथ होगी, लेकिन इतनी फास्ट नहीं होगी। अब बताओ ये फार्मर क्या करेगा। जी हाँ, कंपनी का और उसका तो कोई लेना देना नहीं, लेकिन इसने ये जो 45 दिन में कुछ ना कुछ तो खर्चा किया ही है उनको ज़िंदा रखने के लिए। अब वो पूरी तरह से अगर उसे फिट खिलाता भी है तो दोस्तों उसका फिट का जो एफ सी आर है वो बढ़ेगा और जितना वेट चाहिए उतना वेट आएगा नहीं। अब ऐसे समय में भी अगर वो चूज़ा एक के जी सवा के जी तक चले भी गया तो बेचने में भी दिक्कत। अब भगवान बताएगा आगे कि क्या होने वाला है, ये भी फार्मर लॉस में जाएगा या प्रॉफिट में जाएगा। अब आप ही बताओ, ये लॉकडाउन में फार्मर के साथ ऐसा हुआ। इसके पहले भी बहुत सारी महामारी आई, प्लेग, स्वाइन फ्लू वगैरह बहुत सारी आई थी। तो ऐसे समय में भी सबसे ज़्यादा मुसीबत मुर्गी फार्मर पे ही आती है। जी हाँ दोस्तों, लोगों को कुछ नहीं, लोगों को तो सिर्फ जब पूरी तरह से सब सही होता है तब मुर्गी खाना अच्छा लगता है, या मुर्गी के तरफ जो खाते नहीं उनको देखना अच्छा लगता है। लेकिन किसी तरह की कोई छोटी सी भी बीमारी अगर मार्केट में आती है तो सबसे ज़्यादा जो किसान भाई है, जो कि खेती के साथ पोल्ट्री फार्म भी चलाता है, इनका नुकसान करने के लिए लोग एक पैर पे खड़े हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं पूरे देश के सभी लोगों की बात कर रहा हूँ, क्योंकि क्या होता है, कोई भी बंदा छोटी सी पोस्ट ले लेता है, उसको थोड़ा सा लिख के इधर उधर चटमटा बनाता है और सोशल मीडिया पे अपलोड कर देता है। जैसे ही सोशल मीडिया पे वो पोस्ट इधर उधर लोगों के पास जाती है, वो पूरे तरफ सब तरफ उसे फैला देते हैं कि चिकन में ऐसा, चिकन में वैसा। इससे दोस्तों इन अफवाहों के कारण किसान मर जाता है। जी हाँ दोस्तों, इन अफवाहों के कारण, आपकी एक गलती के कारण इधर करोड़ों फार्मर का लाखों का नुकसान हो जाता है। इसीलिए अगर फार्मर छोड़ के अगर कोई मेरी वीडियो देख रहा है दोस्तों, तो मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि ऐसी पोस्ट को आप फॉरवर्ड मत करा करो, ऐसी पोस्ट के तरफ ध्यान मत दिया करो। और अगर इस वीडियो को कोई फार्मर देख रहा है तो ध्यान रखना, बैच डालते समय अगर आगे कभी भी भविष्य में ऐसा हो सकता है कि थोड़ी सी किसी तरह की कोई अफवाह अपने कान पे आ रही है कि भाई वायरस आ रहा है, कोई बीमारी फैल रही है इधर उधर, ऐसे समय सतर्क होके बैचेस डलवाइए ताकि ये जो लॉस होता है दोस्तों, इससे आप बच सके। जी हाँ दोस्तों, कितना भी कुछ हुआ तो बुरादा हो गया, लेबर हो गया, इलेक्ट्रिशियन हो गया, medicine हो गई, मेंटेनेंस हो गया, ये तो भी लॉस फार्मर को होता ही है। इसीलिए भविष्य में कभी भी बैचेस डालोगे और आपके कान पे अगर छोटी भी बात आती है, किसी तरह की कोई बीमारी आ रही है या कुछ आ रहा है, तो ध्यानपूर्वक बैच को प्लेस कीजिए, जितना चाहो उतना ही कीजिए, सतर्क रहिए। वीडियो को लाइक करके ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद।